एंस मरीन स्टॉक बाजार की इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट बनाने वाली Marine Electricals share company को 27 करोड़ 70 लाख रुपए का वेस्ट बंगाल से नया ऑर्डर प्राप्त हुआ है, जिसके तहत इस स्टॉक में स्टॉक मार्केट में अपर सर्किट लग चुका है और साथ में इस कंपनी ने पिछले एक साल में 200 प्रतिशत के शानदार रिटर्न भी दिए हैं। Marine Electricals share company का कामकाज। कंपनी की शुरुआत 1978 में Marine Electricals इंडिया लिमिटेड के तौर पर हुई थी। ये कंपनी स्विच गियर मैन्युफैक्चरर करने का काम करती है। कंपनी के मुख्य रूप से रिन्यूएबल एनर्जी, इंडस्ट्रियल और मरीन क्षेत्र में कंपनी अधिकतर काम करती है। कंपनी के क्लाइंट में Tata communication, Colgate, Cipla, Reliance industries, Mazagon dockyard, Larsen and Toubro, Indian oil, ONGC एक बड़े बड़े सरकारी कंपनियां शामिल है। कंपनी का कुल मार्केट कैप एक हज़ार दो सौ छियासठ करोड़। कंपनी की वर्तमान की स्थिति काफ़ी अच्छी है। कंपनी का कुल मार्केट कैप एक हज़ार दो सौ छियासठ करोड़ का है। तो Marine Electricals share company के ऊपर पचपन दशमलव आठ तीन करोड़ का कर्ज है। तो कंपनी के पास फ्री में सोलह दशमलव एक तीन करोड़ की राशि पड़ी हुई है। कंपनी के प्रमोटर होल्डिंग तिहत्तर दशमलव आठ चार प्रतिशत की दर्ज है, जो काफ़ी अच्छी मानी जाएगी। कंपनी का डिविडेंड शून्य प्रतिशत का दर्ज है। पिछले एक साल में दो सौ प्रतिशत के रिटर्न। जो इन्वेस्टर है उनका लगातार अच्छे रिटर्न देने में यह Marine Electricals share company कामयाब हुई है, क्योंकि कंपनी ने पिछले तीन महीने में तिरपन प्रतिशत रिटर्न, पिछले छः महीने में नब्बे प्रतिशत के रिटर्न, तो पिछले एक साल में दो सौ प्रतिशत के रिटर्न, तो पिछले तीन साल में इकतीस प्रतिशत की रिटर्न, तो पाँच साल में कंपनी ने बयालीस प्रतिशत के रिटर्न निवेश को प्राप्त करके दिए हैं। मतलब कंपनी ने शॉर्ट टर्म हो या लॉन्ग टर्म कंपनी ने निवेशकों को निराश नहीं किया है। तीन साल का प्रॉफिट ग्रोथ साठ दशमलव एक सात प्रतिशत का। साथ में कंपनी का जो पिछले तीन साल का प्रॉफिट ग्रोथ है वह साठ दशमलव एक सात प्रतिशत का है। तो रेवेन्यू ग्रोथ पिछले तीन साल का तेईस दशमलव आठ छः प्रतिशत का दर्जा है और कंपनी ने जो दूसरे तिमाही में नतीजे पेश किए थे वहां पर अच्छी खासी नेट सेल्स पर एक सौ इक्कीस करोड़ के नेट सेल्स पर चार दशमलव नौ पाँच करोड़ का शुद्ध मुनाफा हासिल किया था, जो सालाना तौर पर काफ़ी अच्छे बढ़त हासिल की थी। वेस्ट बंगाल से सत्ताईस करोड़ सत्तर लाख रुपए का जो order Marine Electrical share company को साल के अंत में दिसंबर महीने लगातार अच्छे ऑर्डर आ रहे, क्योंकि कंपनी को सात दिसंबर 2023 को बीस दशमलव दो पाँच करोड़ का ऑर्डर तमिलनाडु सरकार से प्राप्त हुआ था। उसके बाद 20 दिसंबर 2023 को छह दशमलव नौ शून्य का करोड़ का ऑर्डर गोवा सरकार से प्राप्त हुआ था और अब दिसंबर में ही कंपनी ने जानकारी दी है कि कंपनी को वेस्ट बंगाल से 27 करोड़ 70 लाख रुपए का जो ऑर्डर प्राप्त हुआ है, ये ऑर्डर कंपनी को 10 महीने में पूरा भी करना है। असल में यह ऑर्डर कंपनी को हुगली कोचिंग शिपयार्ड से प्राप्त हुआ है। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।